बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान की परेशानी आज बढ़ सकती है। काले हिरण शिकार के एक मामले में उन्हें आज जोधपुर की अदालत में आरोप सुनाया जाएगा। इस मामले में सलमान के साथ सैफ अली खान को सह आरोपी बनाया गया है। सैफ समेत तमाम सितारे तो जोधपुर पहुंच गए हैं, लेकिन सलमान ने अमेरिका से मेडिकल भेजकर कोर्ट में हाजिर नहीं होने की बात कही है।
जोधपुर एयरपोर्ट से बाहर निकलते इन सितारों पर सबकी नजरें टिकी हुई है। इन लोगों को आज यहाँ के मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की अदालत में हाजिर होना है। काले हिरण शिकार के जिस मामले में आज आरोप सुनाए जाने हैं, उसमें फिल्म अभिनेता सलमान खान मुख्य आरोपी, जबकि सैफ अली खान को सह आरोपी बनाया गया है। इन दोनों सितारों के अलावा फिल्म अभिनेत्री तब्बू, सोनाली बेंद्रे और नीलम को भी सह आरोपी बनाया गया है। इस मामले में एक स्थानीय व्यक्ति दुष्यंत सिंह भी आरोपी है। इन लोगों को संशोधित वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की धारा 51 के तहत आरोप सुनाए जाएंगे। खास बात यह है कि आरोप साबित होने पर 6 साल की सजा हो सकती है।
कि सलमान खान इसमें से एक ऐसा अभियुक्त है जिसके विरुद्ध पूर्व में भी दो प्रकरणों में समान प्रकृति के वाइल्ड लाइफ एक्ट के तहत 1 साल और 5 साल की सजा हो चुकी है, जिसमें इस प्रकरण में भी सुप्रीम कोर्ट तक जो वाइल्ड लाइफ एक्ट के तहत आरोप है वो साबित माने हैं, तो निश्चित तौर पर इस प्रकरण में भी उसकी सजा की संभावना काफी बढ़ जाती है। जिसमें अब क्योंकि ये तीसरा प्रकरण है जिसमें जहां तक है अधिक सजा जो 6 साल तक का प्रावधान है उसी सजा से दंडित किया जा सकता है।
साफ है कि बॉलीवुड के इस दबंग पर काले हिरण के शिकार का ये मामला ग्रहण लगा सकता है। अपने करियर के सबसे बेहतरीन दौर से गुजर रहे सलमान के लिए ये वक्त वाकई परेशानी का है। सलमान खान पर आरोप है कि उन्होंने 1998 में फिल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग के दौरान 3 जगह पर काले हिरण का शिकार किया था। पहला भदाव गांव, दूसरा घोड़ा फार्म और तीसरा कंकड़ी। यहां हम आपको बता दें कि भदाव गांव और घोड़ा फार्म मामले में सलमान खान को पहले ही सजा सुनाई जा चुकी है। भदाव गांव में शिकार के आरोप में सलमान को 1 साल की सजा सुनाई गई है, जबकि घोड़ा फार्म शिकार मामले में निचली अदालत ने सलमान को 5 साल की सजा सुनाई थी। इसी मामले के खिलाफ सलमान ने सेशन कोर्ट में अपील दायर की, जो खारिज हो गई और सलमान को 8 दिन जेल में रहना पड़ा था। फिलहाल ये दोनों मामले हाई कोर्ट में चल रहे हैं। तीसरा मामला कांकड़ी में शिकार का है, जिस पर आज आरोप सुनाए जाने हैं। जिस तरह से पहले के 2 जगहों पर शिकार के मामले में सलमान को सजा सुनाई जा चुकी है, उसे देखते हुए कानून के जानकार मानते हैं कि कांकड़ी का कांड भी दबंग का दर्द और बढ़ाने वाला है। इंद्र कुमार, जोधपुर, Aaj Tak.